हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel target entrance exam यानी टी डबल टी पर। दोस्तों फाइनली आपका रिजल्ट आ चुका है। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में कि आपके कितनी रैंक तक के लोगों को कौन सा कॉलेज मिल सकता है। इससे पहले हमने पूरी बात कर ली किस तरीके से काउंसलिंग प्रक्रिया होती है, गवर्नमेंट प्राइवेट एडेड कॉलेज की फ़ीस कितनी होती है, ठीक है, इन सभी के बारे में डिटेल में बात की। आपको 232 पेज की हमने PDF भी दी है जिसमें आपके सभी कॉलेज की लिस्ट दी गई, उनके मोबाइल नंबर भी दिए गए हैं, तो आप उन सभी Videos को देखिएगा, उनके लिंक हमने कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। अब चलिए हम बात करते हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए आपका स्कोर कार्ड है, वहाँ पर आपको दो चीज़ें दी गई हैं, एक स्टेट रैंक और दूसरी कैटेगरी रैंक। हमें मतलब है स्टेट रैंक से, क्योंकि काउंसलिंग आपकी स्टेट रैंक से ही होती है। आपको कॉलेज आपके स्टेट रैंक के आधार पर दिए जाते हैं, तो नंबर से कोई लेना देना नहीं है, आपके मार्क्स कितने भी हों। हालांकि आपके जब ज़्यादा मार्क्स होते हैं तभी आपकी रैंक कम होती है, जिसे हम अच्छा कहते हैं। तो कम रैंक होना अच्छी बात है और ज़्यादा मार्क्स होना अच्छी बात है, ठीक है। तो मार्क्स से मतलब नहीं, हमारा मतलब है स्टेट रैंक से, ठीक है। अब जो काउंसलिंग होती है आपका स्टेट रैंक से होती है। काउंसलिंग कब से स्टार्ट हो सकती है? तो लगभग पंद्रह जुलाई या उसके बाद से स्टार्ट हो सकती है। जब फाइनल ईयर का रिजल्ट आ जाएगा तब आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। उसके बारे में जब जैसे ही कोई नोटिफिकेशन आ जाएगा हम आपको बता देंगे। यहाँ पर देखिए टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी है, तो अभी तक इस साल का जो है कोई भी ऑफिशियल डाटा नहीं आया है, लेकिन जो टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स है जो कि पिछले पिछले साल के आधार पर है, तो भाई आपका करीब दो लाख चालीस हज़ार सीट्स हैं, ठीक है। दो लाख चालीस हज़ार आपके यहाँ पर करीब सीट्स हैं ये। इनमें से अगर हम बात करें टोटल गवर्नमेंट सीट्स कितनी हैं, तो इस बार जो अभी एक न्यूज़पेपर में रिसेंटली न्यूज़ आई थी, अभी जब आपका B.Ed Entrance होने वाला था, कि जो है पचहत्तर सौ उन्होंने मात्र बताया था कि प्राइवेट और गवर्नमेंट के सीट्स मात्र पचहत्तर सौ हैं, जबकि पिछले साल का जो डाटा बता रहा था वह आपका दस हज़ार दो सौ गवर्नमेंट और एडेड सीट्स को मिलाकर बताया जा रहा था। तो अभी पचहत्तर सौ है या दस हज़ार दो सौ है, इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ दोबारा से नहीं आई है। तो आप मानकर चलिएगा कि हो सकता है बाई मिस्टेक के प्रिंट हो गया हो। वैसे आपका दस हज़ार दो सौ सीट्स जो है गवर्नमेंट सीट्स की हर साल रहती हैं, गवर्नमेंट प्लस एडेड दोनों इसमें मिक्स हैं, ठीक है। दस हज़ार दो सौ सीट्स हैं गवर्नमेंट प्लस एडेड कॉलेज की। और बाकी हमने बता दिया कि इस साल पचहत्तर सौ का भी डाटा आया था, वो सही है या नहीं उसके बारे में कंफर्मेशन नहीं किया जा सका है। तो आप दस हज़ार दो सौ सीट्स को मानकर चलिएगा। तो इतनी सीट्स हैं जिन पर आपको जो है एडमिशन लेना गवर्नमेंट या फिर जो है आपका एडेड, बाकी प्राइवेट बची हुई सारी सीट्स आपकी प्राइवेट हो जाएंगी, ठीक है। टोटल सीट्स हैं दो लाख चालीस हज़ार। अब यहाँ पर देखिए आपको कितनी रैंक चाहिए कि आपको गवर्नमेंट या एडेड कॉलेज मिल जाए। तो गवर्नमेंट या एडेड कॉलेज मिलने के लिए आपकी जो रैंक होनी चाहिए, जब आपको पता है कि दस हज़ार दो सौ सीट्स हैं तो उनमें से कुछ ऊपर के बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जो एडमिशन नहीं लेना चाहते होंगे, या फिर उन्होंने ऐसे ही B.Ed का फॉर्म भर दिया गया होगा, या और कोई इनकी प्रॉब्लम रही होगी। तो आप मानकर चलिए करीब आपका जो है दस से बारह हज़ार तक अगर आपकी रैंक है, ठीक है, दस से बारह हज़ार तक रैंक है। कौन सी रैंक की बात करें, पहले हमने कहा है आप बस स्टेट रैंक को ध्यान रखिएगा। तो अगर आपकी टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड अगर आपकी रैंक है तब आप मानकर चल सकते हैं कि आपको गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भी कोई श्योर नहीं है। श्योर तो आपका देखिए अगर आपके दो हज़ार स्टेट रैंक है तब भी नहीं कहेंगे कि आपको पक्का गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा।
उसके पीछे रीज़न है कि आप जब कॉलेज चॉइस फिलिंग करते हैं, जब आप कॉलेज चूज़ करते हैं चॉइस फिलिंग में काउंसलिंग के दौरान, तो वहाँ पर आप कई तरीके की मिस्टेक्स कर देते हैं, जिसके कारण आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं मिल पाता है और आपकी सीट्स भी जो है चली जाती है। तो इन कारणों से आप बचें, इसके लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहें। हम आपको कंप्लीट गाइडेंस दें किस तरीके से आपको काउंसलिंग करनी है, किस तरीके से आपको कॉलेज चूज़ करने हैं कि आपकी अच्छी रैंक हो और आपको अच्छा कॉलेज भी मिल जाए। वरना कई बार अच्छा रैंक आपकी होती है लेकिन आपको फिर भी अच्छा कॉलेज नहीं मिल पाता। तो इसके लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा, ठीक है। इसके इसके पीछे रीज़न क्या है वो भी हम आपको बताएंगे। अब देखिए यहाँ पर आपका हो जाएगा दस से बारह हज़ार जिनकी रैंक है वो लोग गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज में मिल सकता है, आप लोग बिल्कुल सेफ हैं। अब देखिए यहाँ पर रैंक फॉर प्राइवेट कॉलेज, वैसे तो प्राइवेट कॉलेज आपको मिल ही जाएगा, लेकिन अगर हम अच्छे प्राइवेट कॉलेज की बात करें जहाँ पर रेगुलर पढ़ाई होती है बढ़िया तरीके से, ठीक है, सब कुछ आपको टीचिंग वोचिंग सब आपको बढ़िया तरीके से सिखाया जाता है, तो उनकी अगर हम बात करें तो आपका करीब डेढ़ लाख रैंक तक के, डेढ़ से दो लाख रैंक तक के छात्रों को अच्छे से जो है कॉलेज मिल जाता है, यानी कि दो लाख से इनके नीचे रैंक है उनको जो है अच्छे प्राइवेट कॉलेज मिल जाते हैं। ओके, दो लाख से कम रैंक वालों को अच्छे प्राइवेट कॉलेज मिल जाते हैं और डेढ़ लाख तक तक जो है अच्छे, यानी जो आप अपने ज़िला में प्राइवेट कॉलेज आपका टॉप का है वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं अगर आपकी रैंक जो है एक लाख से लेकर डेढ़ लाख तक, बाकी दो लाख तक भी आपको अच्छे कॉलेज मिल जाएंगे। अगर हम बात करें किसी भी तरह का आपका प्राइवेट कॉलेज है तो आपको अगर आपके जीरो मार्क्स भी हैं तब भी आप काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हैं और आप किसी भी कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकते हैं काउंसलिंग के तहत, चाहे आप विदाउट काउंसलिंग भी आप एडमिशन ले सकते हैं। डायरेक्ट एडमिशन के लिए भी आपका कोई क्राइटेरिया नहीं है, डायरेक्ट एडमिशन आपका सारी काउंसलिंग के बाद होता है। वहाँ पर आपके कितने नंबर है इसका कोई मैटर नहीं करता है, आप कॉलेज में जाइएगा वहाँ पर पता करिएगा, अगर वहाँ पर सीट्स वैकेंट है तो आपका डायरेक्टली वहाँ पर जो है एडमिशन हो जाएगा। क्लियर? तो आपको समझ आएगा किस रैंक तक के छात्रों को कौन सा कॉलेज मिलने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी पूरी काउंसलिंग प्रक्रिया होती है, कैसे काउंसलिंग प्रक्रिया आप ठीक तरीके से करें उसके उसके लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। बाकी काउंसलिंग आपकी phase first, phase second, phase third, fourth, pool counselling, direct admission, इन सब के बारे में हमने डिटेल में बात कर ली है प्रीवियस वीडियो में, और प्रोसेस आपका क्या रहता है ये सब हम पहले ही बता चुके हैं। तो इसके लिए आप जो है प्रीवियस वीडियो देख लीजिए, उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और कमेंट बॉक्स में। और तो आप लगातार हमारी सारी Videos को देखते रहिए, हमें पता रहता है कब आपको किस वीडियो की ज़रूरत है, उसके अनुसार हम आपकी ज़रूरत के अनुसार आपको Videos प्रोवाइड कराते रहेंगे। हमारे साथ बने रहिएगा। इसी के साथ आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।